अब मैं परशाशन को पहचानने के लिए ऐसी मिसाल दे दूँ कि अनपड़ आदमी भी पहचान जाए ये जो जा रहा है शिया है ये जो जा रहा है ये जो कर रहा है ये सुनी है ये वहावी है बिल्कुल साफ पहचान बताऊँगा वो पहचान अलग है कि मुनकिरे मुस्तहब बात को वहावी कहते हैं वो पहचान अलग है कि अल्ला के हलाल किये हुए को ये हराम कहते हैं वो पहचान अलग है कि तक्वित अलिएमान में नभी की तोहीन करते हैं वो पहचान अलग है कि हिवज अलिएमान में इनों ने नभी के इल्म और खायब पर अम्रा किया है वो पहचान अलग है कि तहजीर अलग है कि तहजीर अलग है मेरे नभी के आखरी नभी होने से इंकार किया है वो पैचान अलग है कि शैतान के इल्म को नभी के इल्म से जादा कहा ये परशाशन की समझ में नहीं आएगा ना वो पराईने तातिया समझेंगे ना तैजिल अलनास ना हिवज अलिमान ना किताब उत तोहीद परशाशन आराम से समझ लए हमारे गेर मुसलिम लोग भी समझ जाएं ये शिया है ये सुनी है अराम से समझ में आजाएं अब देखो लखनों के आफिसर्स पुलिस डिपॉर्टमेंट I want to cooperate you because I am interested in the establishment of the peace of the town इसलिए मैं सह्योग करता हूँ अभी सह्योग कीजिए जिसको मातम करता हुआ देखो अजादारी करता देखो officers समझ जाना शिया और जिसको कबर पे फूल चलाता देखो चादर चलाता देखो उर्स करता देखो दरगाहों में अडब से ख़ला देखो समझ जाना सुनी है और जो दोलों से लए वही वहादी है तो कोई अजादारी करता हुआ मिले समझ जाना शिया है चादियादारी करता हुआ मिले समझ जाना सुनी है और दोलों को भी दत कहता हुआ मिले तो समझ जाना वहादी है इसलिए ये शेहर सुनियों और शीयों का है आप जहाँ से आएं वहीं चले जाईए